सब्सक्राइब करें हिंदी न्यूस चैनल को और सबसे पहने न्यूस पाने के लिए घंटे को जरूर दबाए ये बिल्कुल प्री है महिंद्रा एक्सुवी 500 सेग्मेंट में एक लोग प्रीवान है हाला कि टाटा हैरियर के लाँच होने के बाद इसे करी टकर मिल रही है और इसलिए कमपनी जल्दी इस SUV का नया वेरियंट ग्यानी की W3 लाने जा रही है महिंद्रा एक्सुवी 500 डाँच होने के बाद बेस वेरियंट होकी प्रतिस प्रदी SUV को कीमत के मामले में मात देने के लिए कमपनी ने ये कदम उठाया है वर्तमान में टाटा हैरियर की कीमत महिंद्रा की इस SUV से 20,000 रुपे कम है महिंद्रा एक्सुवी 500 के इस नय वेरियंट का वीडियो सामने आया है जिसमें वहान को सभी तरफ से दिखाया जा सकता है नय वेरियंट के सामने हिस्से में क्रोम का प्रयोक किया गया है साथ ही इसमें फॉग लेंब्स और DRL भी लगाये गये है नय वेरियंट के जादतर हिस्से W5 वेरियंट से मिलते है लेकिन इसमें कुछ बदलाफ किये गया है इसमें side profile को body color में रखा गया है तथा rear के wash wipe features को हटा दिया गया है महिंद्रा ने XUV500 के W3 variant के interior को black theme पर रखा है तथा AC control दिया गया है automatic climate control नहीं दिया गया साथ ही इसमें सभी जगे plastic cascading की दी गई है XUV500 W3 variant में start stop button दिया गया है साथ ही इसमें power windows और height adjustable seats के साथ सभी seatों पर armrest दिये गया है lower variant होने की वज़े से कयामत में कटोर्टिंग की उमीद की जा सकती है वरतमान में base variant में W5 की कीमत कम से कम 10 से 11 लाग रुपे action room होने की संभाबना है नए W3 variant की कीमत इससे कम ही रखी जाएगी नए variant के साथ कंपनी ने इस segment में अपनी पकड़ और मजबूत करना चाहती है तो दोस्तों हमें comment box में बता है आपको ये महिंदरा की XUV500 का नया model W3 variant कैसा लगा अगर आप कोई वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल हेंदी न्यूस को सब्सक्राइब करें साथी घंटे का बटन दवा जीजे जिससे आप हमारी कोई भी वीडियो मिशना कर सकें तब तक गले धने वाद